स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो लेक्चर में जो क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करने जा रहे हैं वो नाइन्थ क्लास के चैप्टर Number Systems के एक्सरसाइज वन पॉइंट थ्री का क्वेश्चन नंबर फोर है। एक छोटा सा क्वेश्चन है बट जितना छोटा है उससे कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो एक बार देखते हैं क्वेश्चन में क्या दिया है। क्वेश्चन में हम लोगों को दिया है express zero point nine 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 dot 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 in the form P upon Q. Are you surprised by your answer? तो क्वेश्चन में यहाँ पर हम लोगों को एक डेसिमल एक्सपेंशन दे रखा है जो कि अपने आप में किस तरीके का है, नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग। अब इस डेसिमल एक्सपेंशन को हम लोगों को p upon Q की फॉर्म में चेंज करने के लिए बोला गया है। ठीक है, तो करते हैं इसको p upon Q की फॉर्म में चेंज। तो जब भी कभी इस तरीके का डेसिमल एक्सपेंशन हम लोगों को दे दिया जाए जिसको कि p upon Q की फॉर्म में चेंज करना है, तो सबसे पहला काम हम लोग क्या करते हैं, उस डेसिमल एक्सपेंशन को एक वेरिएबल के साथ में इक्वेट करते हैं। करेक्ट। तो यहाँ पे हम लोगों ने लेट कर लिया एक वेरिएबल x जो कि किसके इक्वल है, हम लोगों ने कंसिडर कर लिया ये इक्वल है zero point nine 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 dot dot dot, यानी कि x equal to this, ऐसा हम लोगों ने लेट कर लिया है। अब हम लोग देखने का काम करें इस डेसिमल एक्सपेंशन को, तो हम लोग देख पा रहे हैं कि क्योंकि यहाँ पे डॉट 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 लगा है मतलब ये नॉन टर्मिनेटिंग है। साथ ही हम लोग देख रहे हैं कि नाइन का रिपीटिशन है, इसका मतलब ये डेसिमल एक्सपेंशन अपने आप में किस तरीके का हुआ, नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग। अगर ये नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग है तो इसी डेसिमल एक्सपेंशन को हम लोग कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, zero point nine bar. Nine bar क्या क्यों लगाया हम लोगों ने, क्योंकि नाइन का रिपीटिशन है। ठीक है, और अब इसको हम लोग इक्वेशन नंबर वन मान लेते हैं। राइट right, इतना कर लेने के बाद में हम लोग चेक करेंगे कि जो अब हम लोगों के सामने डेसिमल एक्सपेंशन लिखा हुआ है वो प्योर रिकरिंग है या फिर मिक्स्ड रिकरिंग है। तो हम लोग देख रहे हैं कि नाइन का जो रिपीटिशन है डेसिमल के तुरंत बाद है, इसका मतलब ये प्योर रिकरिंग हुआ। अब जब ये प्योर रिकरिंग है तो हम लोग देखेंगे कि बार कितनी डिजिट्स पर है। बार तो यहाँ पर एक ही डिजिट पर है ना, तो एक ज़ीरो वाला नंबर क्या होता है, टेन। तो इस टेन का मल्टीप्लाई करेंगे इस इक्वेशन की दोनों साइड्स में। तो जब इस साइड में हम लोग टेन का मल्टीप्लाई करें तो ये बन जाएगा क्या, ten x and this equal to, जब इस साइड में टेन का मल्टीप्लाई करेंगे तो डेसिमल एक डिजिट खिसकेगा, ठीक है, तब इसको लिखा जा सकता है नाइन पॉइंट नाइन बार। और इस तरीके से हम लोगों को मिल जाती है इक्वेशन नंबर टू। अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इक्वेशन नंबर टू में से इक्वेशन नंबर वन को माइनस करेंगे। तो लिखते हैं इक्वेशन नंबर टू क्या है, ये है ten x equal to nine point nine bar, और वहीं इक्वेशन नंबर वन क्या है, x equal to zero point nine bar. अब जस्ट क्या करना है, माइनस करना है। तो देखिए टेन एक्स में से x minus करेंगे तो कितना मिलेगा, यहाँ बचेगा हम लोगों का नाइन एक्स। इधर आ जाइए, नाइन बार में से नाइन बार माइनस करें, मतलब एक नंबर में से अगर उसी नंबर को माइनस करेंगे तो ज़ीरो, बीच में डेसिमल आया लगा दीजिए, नाइन में से ज़ीरो माइनस किया तो यहाँ मिला नाइन। इसका मतलब यहाँ से हम लोगों को मिलता है क्या, nine x equal to nine. हमें x चाहिए तो इस नाइन को भी ट्रांसपोज कर दें। तो जब इस नाइन को हम लोग ट्रांसपोज करेंगे तो इसको हम लोग लिख सकते हैं नाइन अपॉन नाइन, जो कि कैंसिल आउट करके x की वैल्यू कितनी निकल आती है, x की वैल्यू निकल के आती है वन।
तो हम लोगों ने गिवन डेसिमल एक्सपेंशन को चेंज कर दिया है और जब इसको p upon Q की फॉर्म में चेंज करना चाहा तो आंसर आया हम लोगों का वन। अब क्वेश्चन कह रहा है are you surprised by your answer, क्या अपने आंसर से आप सरप्राइज हैं? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। क्यों सरप्राइज नहीं है, इस चीज़ को हम लोग ज़रा समझने की कोशिश करते हैं नंबर लाइन पे। तो एक नंबर लाइन हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं। ये नंबर लाइन हम लोगों ने ड्रॉ करी। अब हम लोग अगर इस नंबर को देखने का काम करें तो हम लोग देख पा रहे हैं कि नंबर ज़ीरो से तो बड़ा है लेकिन वन से छोटा है। अगर ये नंबर ज़ीरो से बड़ा है, वन से छोटा है, तो ये नंबर लाइन पे किसके बीच में लाई करेगा? ज़ीरो और वन के बीच में लाई करेगा। ठीक है, अब हम लोग अगर इस नंबर लाइन पे एक नंबर रिप्रेजेंट करने की कोशिश करें ज़ीरो पॉइंट नाइन, तो ये कहाँ पे लाई करेगा? ज़ीरो और वन के बीच में लाई करेगा और वो कहाँ होगा? करीब करीब यहाँ पे होगा। इसका मतलब ये पॉइंट किसको रिप्रेजेंट करता है? ज़ीरो पॉइंट नाइन को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, अब अगर हम लोग ज़ीरो पॉइंट नाइन नाइन को रिप्रेजेंट करना चाहें इस नंबर लाइन पर तो वो कहाँ होगा? वो होगा ज़ीरो पॉइंट नाइन यानी कि इस पॉइंट और वन के बीच में, और zero point nine nine exactly कहाँ पे होगा? वो यहाँ कहीं होगा। ठीक है, तो ये पॉइंट किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? ज़ीरो पॉइंट नाइन नाइन को। अब अगर ज़ीरो पॉइंट नाइन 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 यानी कि ज़ीरो पॉइंट ट्रिपल नाइन को हम लोग रिप्रेजेंट करें इस नंबर लाइन पे तो वो कहाँ होगा? वो होगा ज़ीरो पॉइंट नाइन नाइन और वन के बीच में, और वो कहीं यहाँ होगा, मीन्स वन के और भी करीब आ जाएगा। तो ये पॉइंट किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? Zero point nine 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 को, राइट। तो इस तरीके से हम लोगों ने क्या ऑब्जर्व किया, हम लोगों ने ऑब्जर्व किया कि जब हम लोग ज़ीरो पॉइंट नाइन को रिप्रेजेंट करते हैं तो यहाँ पर होता है एक डिजिट जैसे ही हम लोग बढ़ाते हैं यानी कि ज़ीरो पॉइंट नाइन नाइन लिखते हैं, ठीक है, और जब इसको रिप्रेजेंट करें तो ये वन के पास में पहुंच जाता है। एक डिजिट हम लोगों ने और बढ़ाई तो ये वन के और भी ज़्यादा करीब आ जाता है। अब जब इसी तरीके से ये प्रोसीजर ऑनगोइंग रहेगा, मीन्स चलता रहेगा हमेशा, तो क्या होगा, एक सिचुएशन ऐसी आएगी जब ये ऑनगोइंग प्रोसेस रहेगा कि ये पॉइंट कहाँ पे होगा, एग्जैक्टली वन के ऊपर होगा, करेक्ट है ना। मीन्स हम लोग क्या ऑब्जर्व कर रहे हैं कि जैसे जैसे डिजिट्स बढ़ती हैं वैसे वैसे उस पॉइंट की पोजीशन वन के करीब होती जाती है, और ये अगर इन्फिनिटी तक चलता रहे प्रोसीजर, ठीक है, तो वही पॉइंट कहाँ होगा, एग्जैक्टली वन के ऊपर होगा। मतलब हमें समझ आता है कि zero point nine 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 dot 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 या ज़ीरो पॉइंट नाइन बार और वन में कोई भी डिफरेंस नहीं है, बोथ are same thing. तभी जब हम लोगों ने इसका इस डेसिमल एक्सपेंशन को p upon Q की फॉर्म में चेंज करना चाहा तो हम लोगों का आंसर क्या आया, वन निकल गया है। ठीक है, इस पॉइंट को मेंशन कर देते हैं हम लोग। I think आप लोगों को समझ आ गया होगा कि क्यों इस डेसिमल एक्सपेंशन को जब p upon Q की फॉर्म में चेंज करें तो आंसर वन आता है। ठीक है, अगर आप लोगों को ये अच्छे से समझ आ गया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बाकी के वीडियोस के लिए आप मेरी प्लेलिस्ट में चले जाइए। इस तरह के बहुत सारे वीडियोस मैंने ऑलरेडी अपलोड किए हैं। फिर से आता हूँ एक नए क्वेश्चन एक नए कॉन्सेप्ट के साथ में। Till then keep learning and thank you for watching this video.